दोस्तों आज मैं आप सभी के लिए एक बहुत ही इंटरस्टिंग मुवी को लेकर आया हूँ जिसका नाम रूफ अषीक है मुवी बहुत ही इंटरस्टिंग और कमाल की होने वाली है और इस मुवी में एक बहुत ही सीक्रेट सस्पेंस को चिपा कर रखा गया है जिसे हम मूवी के एंड में जानते हैं वैसे सच कहूं तो सस्पेंटिक मूवीज एक अलगी लेवल का थ्रिल देती है इस मूवी में आपको वो सब कुछ देखने को मिलेगा जो एक fabulous मूवी में होना चाहिए मूवी में horror scene, suspense, misconception और एक समझाता सब कुछ बहुत ही deeply level में adapt है इस मूवी में रूफसीक मूवी की IMDb rating 6.3 stars out of 10 है मतलब की audience ने भी इस मूवी को बहुत ही अच्छा declare किया है और दोस्तो अभी हाल ही में मैंने broadcast signal intrusion नाम की एक बहुत ही बहतरीन फिलम को explain किया है इन केस आपने अगर उसे miss कर दिया है तो link आपको description और comment section में मिल जाएगा तो चलिए headphones लगाए और बिना वक्त गवाइश शुरू करते हैं इस मूवी की explanation को तो मूवी के starting scene में जहां हम Zara और उसकी बीटी Amaira को देखते हैं जो की नमाज पढ़ रही होती है मिन्वाइल अचानक से कोई उस रूम में एंटर होता है और वो Zara की गरदन को काट देता है तब ही उसका husband अकबर और Amaira दोनों वहां पर पहुंचते हैं लेकिन तब तक Zara की death हो चुकी होती है अकबर Zara के मर्डर से पूरी तरह से तूट जाता है और दिल पर पत्थर रखकर उसे दफन करता है सीन यहां close होता है और फिर हम travel करते हुए दो साल आगे जाते हैं आगे की कहानी दो साल बाद से शुरू होती है जहां हम देखते हैं कि अकबर ने रेनाता नाम की एक दूसरी लड़की से शादी कर ली है असल में उसका इरादा शादी करने का बिलकुल नहीं था वो बस Amaira की देखभाल के लिए एक माँ चाहता था और वो अपनी इस दूसरी शादी सुधा जिन्दगी से पहले की तरह खुश नहीं था अकबर अब भी उसकी फर्स्ट वाइफ यानि की जारा की आद में खोया रहता था और उसके मुर्डर का पता लगाना चाहता था और जारा की देख के बाद से ही अकबर का भरोसा लापर से उड़ गया था इसी वज़े से उसका चाइल्डूट फ्रेंड हसन उसे कन्फरंट करता है हसन उसे मिलता है और उसे समझाने की कोशिश करता है कि मस्जित के मौलाना उसके बारे में पूछते हैं और उसे मस्जित आकर नमाज पढ़ना चाहिए इस पर अकबर चिड़ जाता है और हसन पर भड़क जाता है और इतने में ही उसकी बेटी अमैरा वहाँ पर आ जाती है और वो हसन से जाकर गले मिलती है क्योंकि हसन पहले उसका उस्ताद रह चुका था अब यहाँ पर अकबर ने अमैरा को भी मस्जित जाने से मना कर दिया था लेकिन वो अमैरा को हसन से पढ़ने की इजातत दे देता है खेर इसके बद हसन वहाँ से चला जाता है और अगले सीन में हम अकबर की सेकेंड और प्रेजन वाइफ रहनाता को देखते हैं रहनाता अपने रूम में सोने वाली होती है कि तब ही बातरूम का दरवाजा अपने आप खुल जाता है दरवाजा खुलने की आवाज सुनकर वो बातरूम के अंदर चेक करने के लिए जाती है कि आखिर वहाँ पर कौन है तब ही उसके करीब से अकबर गुजरता है और उसे सोने के लिए कहता है रेनाता अभी बातरूम में ही थी कि तब ही उसके फोन पर एक टेक्स रिसीव होता है जो कि अकबर ने उसे मेसेज भेजा था कि उसे आने में वक्त लगेगा ये देखकर रेनाता कन्फ्यूज हो जाती है कि उसने अभी तो अकबर को देखा था और वो तेजी से बेटरूम की तरफ भागते हुए आती है लेकिन अकबर उसे कहीं भी दिखाई नहीं देता अगली सुबह रेनाता अकबर से ब्रेकफस्ट करते हुए कल रात के इंसिज़न्ट को डिसकस करती है और उसे ये भी बताती है कि कल रात को अकबर को उसने देखा था और उसी समय अकबर का मेसेज भी आया रेनाता अकबर को वो मेसेज दिखाने लगती है लेकिन वो मेसेज उसके फोन से गायब था अब यहाँ पर अकबर उसे उसका वहम बता कर उस बात को नजर अंदास कर देता है अब यहाँ से सीन शिफ्ट होता है और अकबर का फ्रेंड हसन मौलाना अभी से अकबर की कंडीशन के बारे में डिसकस कर रहा होता है कि अकबर अंदर से एकदम तूट गया है अकबर का भगवान पर से भरोसा ही उड़ गया है और यहाँ पर अभी उसे सलाह देते हैं कि वो समय समय पर अकबर का हाल चल पूछने जाता रहे अब अगले सीन में हम एक होली प्लेस को देखते हैं जहांपर अकबर का सामना उसकी महबत जारा से होता है। जो कि अकबर की पहली वाइफ थी जिसके सदमे में वो आज तक डूबा था। अकबर उससे इंटरेक्ट करते हुए बहुत ही इमोशनल हो जाता है और फिर उससे पूछता है कि तुम्हें किसने मारा। जवाब में जारा उसे कहती है कि वक्त आने पर तुम्हें सब पता चल जाएगा अभी तुम नहीं जान पाओगे। तब ही अकबर सपने से जाकता है और हमें यहां पर पता जलता है कि यह महद उसका एक विजन था। इस सपने से वो बहुत ही ज़दा डरा हुआ हुआ होता है और उसकी सांसे भी तेज होती है। और यहां पर रेनाता भी अकवर को समालती है। इसके बद अकवर मूध होने के लिए वाच रूम में एंटर होता है और मूध होने लगता है कि तभी हमें उसके पीछे एक वीच्ची हलकी सी जलक भी दिखाई जाती पर वापस दर्वाधा खोलता है तो उसे पता चलता है कि दर्वादा बाहर से लॉक्ट है और वो रेनाता को आवाज देते हुए कहता है कि तुमने दर्वादा बाहर से क्यों बंद किया अकबर थोड़ा फूल करने के बाद बाहर आता है तो देखता है कि रेनाता भी दूसरे वाश्रूम में बंद थी उसे भी बाहर से किसी ने लॉ होता है और कहता है कि मुझे नहीं समझा रहा आखिर मैं क्या करूं अभी उसे सब अल्ला पर छोड़ देने के लिए कहते हैं और उसे शांत करवाते हुए कहते हैं कि अल्ला सब करते हुए अकबर जिक्र करता है कि वह आज कहीं बाहर जा रहा है और वो दिर रात तक लोटेगा उसी शाम अमयरा खेल रही होती है लेकिन तभी उसे रहनाते की चीक सुनाई देती है वह भागते हुए उपर जाती है और देखती है कि रहनाता किसी के द्वरा पोजैस हो रह यहां उसे पता चलता है कि रहनाता की बोड़ी किसी डैवल ने पोजैस की हुई है वो डैवल रहनाता के अंदर से बोलता है कि मुझे इस ओरत की रूच आईए इसी वीच हसन प्रेयर करता है और कुछ दिर बाद रहनाता बेहोश होकर जमीन पर गिर जाती है इतने में अक अकबर हसन को घर से बाहर निकाल देता है जिसके बद हसन की वाइफ उससे अकबर की वाइफ की तवियत के बारे में पूछती है जहां पर वो कल रात हुए पूरे इंसिडेंट को उसे बताता है और वो अकबर के उस बीहेवियर के बास से उसकी मदद करने से साफ इंकार कर देता है लेकिन हसन की वाइब उसे समझाती है कि आखिरकार वो तुम्हारा दोस्त है और तुमें उसकी मदद करनी चाहिए सीन यहां से रेनाता की तरफ शिफ्ट होता है जहां हम देखते हैं कि रेनाता किचन में बरतंद हो रही थी कि तभी प्लीट सपने आप किसक जाती है जिससे रेनाता डर जाती है तब ही रेनाता को कोई पैर लगा कर नीचे जमीन पर गिरा देता है जिससे रेनाता डर जाती है और अकबर से कहती है कि उसने किसी को यहां पर दीखा है वो उसे इस घर को छोड़ कर चलने के लिए कहती है लेकिन अकबर उसकी बात नहीं मानता और कहता है कि अगर यहाँ पर कोई भूत है तो वो सिर्फ तुमें ही क्यों दिखाई देता है इस पर रेनाता उसे उस रात वाले इंसिडेंट के बारे में याद दिलाती है जहां वो दोनों अपने आप बाहर से बातरूम में बंद हो गए थे खैर रोज रात की तरह अगबर बीच में ही वहाँ से चला जाता है इस बार हमें दिखाया जाता है कि अगबर आखिर डेली रात को जाता कहां था असल में अगबर अपनी फर्स्ट वाइब जारा के ग्रेवियाड पर जाता था जहां उसकी कबर के पास जाकर वो बहुत ही इमोशनल हो जाता है उसे ऐसी सीचुएशन में कमल नाम का सक्ष देख लेता है जो कि उसका ही फ्रेंट था कमल अगले दिन ये बात हसन को बताता है जिससे हसन भी अकबर के लिए अपचिंता कर रहा था मोवी फिर से रेनाता पर स्पॉर्ट करती है जहां रेनाता डर कर बैठी होती है तब ही उपर से उसके हाथ पर एक खून की बूंद किरती है जिससे रेनाता बहुत ही ज़दा डर जाती है और बाहर भागने के लिए दर्वाजा खोलती है लेकिन दर्वाजा नहीं खुलता वो बहुत कोशिश करती है लेकिन तब ही दर्वाजा तेजी से खुलता है और सामने अकबर खड़ा होता है रेनाता अकबर को उस भूत के बारे में बताती है और कहती है कि वो उसे मारना चाता है लेकिन अभी भी अकबर उस पर विश्वास नहीं करता है उसी रहत अमेरा रेनाता को पुकारते हुए उपर के कमरे में जाती है जहां वो देखती है कि रेनाता हेलपलेसली जमीन पर पड़ी होती है और वो अमेरा को खुद के पास आने से रोकती है अमेरा भागते हुए अपने डैड को बुलाती है और जब अकबर वहाँ पर पहुंचता है तो वो देखता है कि रेनाता किसी डैवल के द्वारा पोजेस है अकबर रेनाता को उठा कर वहाँ से कबरे में ले जाता है जिससे सब कुछ थोड़ी देर में नॉर्मल हो जाता है इसके बद अकबर मौलाना अभी के पास जाता है जहां अभी उसे कहते हैं कि अगर कोई इंसान ये कहता है कि उसने भूत देखा है तो या तो वो जूट बोल रहा है या फिर उस पर किसी बुरी शक्ती ने अपना कबजा किया है अब दूसरी तरफ हम देखते हैं कि रेनाता घर में आकेली होती है कि तभी अमैरो उसकी तरफ आती है और इलूजनिक वे में कुछ समय के लिए उसमें उसे डैवल दिखाई देता है जिसे देखकर वो डर जाती है कुछ समय बाद कमल और हसन अकबर के घर पहुंचते हैं जह अभी भी पीछे से प्रेयर्स पढ़ रहा होता है यहां पर हसन उस डैवल से पूछता है कि आकर क्यों उसने रेनाता के शरीर पर कबज़ा किया है जिसके जवाब में रेनाता के अंदर से वो डैवल कहता है कि रेनाता ने उसके साथ समझोता किया था एक के बदले दूसरा अब ये समझोथा क्या था ये हमें मुवी के एंड में पता चलेगा हसन कुछ दिर और प्रेयर्ज करता है और रेनाता कमल की गर्दन को छोड़ देती है और फिर कुछ दिर बाद रेनाता अपने आप बेहोश होकर जमीन पर गिर जाती है नेक्सीन में हम देखते हैं कि हसन मौलवी अभी को रेनाता के बारे में बता रहा था जहां वो उस सौधे के बारे में कहता है और बताता है कि वो अब आगे कुछ नहीं कर सकता जिस पर मौलवी अभी उसे समझाते हुए कहते हैं कि हमें हार नहीं माननी है और अगर शैतान से सौधा हुआ है तो वो उसी शक्स को हानी पहुँचाएगा जिससे उसका सौधा हुआ है बेवकुफ लोग ही अपने फायदे के लिए शैतान से सौधा करते हैं जिसके बाद मौलवी अभी हसन को रेनाता के पास चलने के लिए कहता है इसके बाद अभी हसन और कमलतीनों अकबर के घर जाते हैं और वहाँ पर उसकी बीवी रेनाता से पूछते हैं कि क्या तुमने कभी किसी सैतान से कोई समझोता किया था इस पर रेनाता हां में जवाब देती है और कहती है कि हां ये बहुत बड़ा सौधा है अब हसन रेनाता को उस जगह पर जाने के लिए कहते हैं जहाँ पर उसने ये सब किया था और यहाँ पर मुलाना अभी अकबर को रेनाता के साथ रहने के लिए कहते हैं इसके बाद अकबर और रेनाता एक पुराने से सुनसान खंडर पड़े इलागे के पास जाते हैं जहां जाकर उन लोगों को एक भूतिया घर दिखाई देता है और वो लोग उस घर के अंदर दाखे लोते हैं कि तब ही रेनाता को मच्छरदानी के अंदर एक सोता हुआ कंकाल दिखाई देता है जो कि वही डेविल था जो कि रेनाता के शरीर पर कबजा करना चाता था वो उसे पकड़ लेता है और पूछता है कि आखिर उसने डेविल की बात क्यों नहीं मानी क्यों उन लोगों को घर में नमाज पढ़ने दिया तब ही अकबर दोड़ता हुआ आता है तब तक उस डेविल ने रेनाता को लगबग मार दिया होता है अब रेनाता अपने आकरी समय में थी और वो अकबर को उस सच्चाई के बारे में बताती है जिसे जानने के लिए अकबर पिछले दो साल से परिशान था यहाँ पर सबसे इंटरस्टिंग पार्ट दिखाया जाता है जहाँ रेनाता अकबर को कहती है कि असल में उसकी फर्स्ट वाइब जारा का कतल रेनाता नहीं उस डेविल से कराया था तब ही हम एक फ्लेश बैक को देखते हैं जहां रेनाता एक लेडी से अपनी प्रॉलम डिसकस करती है जहां वो बताती है कि अकबर से वो बहुत प्यार करती है लेकिन उन दोनों के प्यार के बीच एक दिवार है और उस दिवार का नाम जारा है और क्या जारा को किसी डेव तुम अपने मकसद को अंजाम दे सकती हो लेकिन अंजाम के तोर पर तुमें भी बदले में उस शैतान को कुछ देना होगा और अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो वो शैतान तुमारे शरीर पर कबजा कर लेगा अगर ये सुनकर पूरी तरह से तूट चुका था तभी रेनाता के शरीर पर उस शैतान का कबजा हो जाता है जो कि अगर को मारने की कोशिश करता है लेकिन तभी वहाँ पर हसन और कमल पहुंचते हैं और वो प्रेयर्स के दम पर वो उस शैतान को जला कर डिसपियर कर देते हैं मूवी के एंडिंग सीन में हम देखते हैं कि सभी लोग भागते हुए अकबर के पास आते हैं जो कि बिल्कुल ठीक था और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खतम हो जाती है अब दोस्तों ये मूवी मुझे बहुत ही दिल्चस्प लगी जहां मैं आपको एक अंडरलाइन बात बताता हूँ असल में रेनाता और शैतान के बीच एक डील हुई थी कि शैतान रेनाता के रास्ते के काटे यानि कि जारा को खतम कर देगा और बदले में शैतान चाह रहा था कि उस घर में कोई भी नमाज न पढ़े लेकिन अफसोस रेनाता उस इच्छा को पूरा नहीं कर पाई जिससे वो शैतान जुसे भी मार देता है तो दोस्तो उमीद खरता हूं आप लोगों को मेरा एक्स्प्लाइशन पसंद आया होगा और दोस्तो अगर आपको वीडियो पसंद आही है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन पूर और पर प्रेस करें ऐसी और भी वीडियोस पाने के लिए